पिछले वीडियो में हमने समझा कि हम कैसे आईओएस डिवाइसेस में micro:bit की ऐप यूज़ करते हुए प्रोग्राम लिख सकते हैं micro:bit के लिए और उसको कैसे ट्रांसफ़र करते हैं micro:bit पर, या ऐप में ही जो सिमुलेटर है उसमें हम कैसे टेस्ट कर सकते हैं। थियोरेटिकली एंड्रॉयड की ऐप में भी प्रोसेस सेम है, पर एंड्रॉयड की ऐप में वो कभी काम करती है प्रोसेस और कभी नहीं करती है। इस वीडियो में हम देखते हैं कैसे PC या laptop पर हम browser यूज करते हुए micro:bit के लिए प्रोग्राम लिख सकते हैं, उनको सिमुलेटर में टेस्ट कर सकते हैं और फिर कैसे उनको हम micro:bit में ट्रांसफर करते हैं। आप कोई browser खोलिए, प्रेफरेबली क्रोम browser या माइक्रोसॉफ्ट एज browser, क्योंकि इसमें जो है मेक कोड micro:bit की जो एक सर्विस है वो बेटर काम करती है। तो मैं जा रहा हूं make code dot microbit dot org पर, तो मुझे ये इंटरफेस मिलता है। इस इंटरफेस पर मैं जाके कह रहा हूं न्यू प्रोजेक्ट्स, और यहाँ पे एक प्रोजेक्ट बना रहा हूं, let's say scroll name. तो मैं अपना नाम स्क्रॉल करूंगा, तो मैंने कहा स्क्रॉल नेम का मेरा ये प्रोग्राम है और हमारे को browser बेस्ड ये इंटरफेस मिलता है। सिमुलेटर जो है वो लेफ्ट में है, प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स की ऑप्शंस यहाँ पर हैं और ये हमारा जो है यहाँ पर हम प्रोग्राम लिखेंगे, ये एरिया है प्रोग्राम लिखने का। तो अगेन मैं यहाँ पर ये जो स्टार्टिंग ब्लॉक्स हमें मिल रहे हैं डिफॉल्ट, इनको ड्रैग करके डिलीट कर रहा हूं और मैं जाके इनपुट में let's say इस बार हम ऑन शेक की इनपुट लेते हैं। तो ऑन शेक है कि जो हमारे micro:bit में एक्सेलरोमीटर सेंसर लगे हैं हम उनको यूज करते हुए प्रोग्राम लिखेंगे। तो हम कह रहे हैं ऑन शेक बेसिक में जाके हम यहाँ सिलेक्ट कर रहे हैं programming block show string. String में जो अंदर जो भी आप यहाँ पर कोट्स के अंदर लिखेंगे वो जो है वो आपके micro:bit में डिस्प्ले होगा। तो मैं यहाँ जाके अपना नाम लिख रहा हूं अतुल। तो हम कह रहे हैं कि on shake show the string Atul, और यहाँ पे अब हमारे पास शेक की ऑप्शन आ गई है सिमुलेटर पे। और अगर हम ये बटन दबाते हैं शेक का, तो यहाँ पर मेरा नाम जो है ए टी यू एल, जो भी यहाँ स्ट्रिंग लिखा है वो यहाँ पर हमारे को स्क्रोलिंग वे में दिख जाता है। हम चाहें तो इस प्रोग्राम में और चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सिंपली मैं ऐड कर देता हूँ शो आइकॉन, एंड आइकॉन में भी आप ये ड्रॉप डाउन में ये जो एलईडीज का स्क्रीन है इसमें ये प्री मेड आइकॉन्स हैं। एंड ऑफ कोर्स जैसा हमने अभी एनिमेशन के प्रोग्राम में देखा, आप अपना खुद भी पैटर्न कोई भी बना सकते हैं एलईडीज को टॉगल ऑन या टॉगल ऑफ करके। तो ये प्रोग्राम को अगेन मैं पहले सिमुलेटर में हम टेस्ट कर लेते हैं।
तो सिमुलेटर में अब अगर हम शेक का बटन दबा रहे हैं तो पहले ये A T U L string जो है ये स्क्रॉल होता है और फिर ये हार्ट की आइकॉन जो है ये बन जाती है। तो अब हम हमारा जो प्रोग्राम है हमने सिमुलेटर में टेस्ट कर लिया, अब हम इसको ट्रांसफर करना चाहते हैं अपने micro:bit पर। तो इसके लिए हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं कि हम ये डाउनलोड का बटन दबाकर ये हमारे लोकली सेव हो जाएगा प्रोग्राम और फिर हम उसको ट्रांसफर कर सकते हैं, या ये तीन बटन जो तीन डॉट्स हैं इनको आप दबाओगे तो ये आपको ऑप्शन एक और मिलेगी कि पेयर your device. इसको हम इस ऑप्शन को हम बाद में देखेंगे। और यहाँ पर भी आप यहाँ जो भी नाम दोगे प्रोग्राम का तो वो इस बटन को दबा के सेव हो जाएगा जो आप आपका micro:bit लाइब्रेरी है उसमें। और ये जो बटन है ये कह रहा है क्रिएट अ गिटहब रिपोजिटरी। तो ये भी हम बाद में देखेंगे कि कैसे आप गिटहब पे अपना एक फ्री अकाउंट खोल खोलकर वहां पर भी अपने micro:bit में जो भी आप प्रोग्राम्स लिखोगे वो आप शेयर कर सकते हो। तो अभी हम सिंपल ये यूज करते हैं डाउनलोड। तो ये डाउनलोड जो फाइल है जो हमने अभी प्रोग्राम लिखा वो एक hex file H E X file की तरह सेव हो गई है। इस हेक्स फाइल को हम ट्रांसफर करना चाहते हैं अपने micro:bit पर। तो इसके लिए हम सबसे पहले अपने micro:bit को यू एस बी केबल से अटैच कर रहे हैं। तो ये यू एस बी केबल है जो मेरे लैपटॉप से कनेक्टेड है और मैं इससे कनेक्ट कर रहा हूं अपने micro:bit को। और फिर मैं मैं एप्पल का लैपटॉप यूज कर रहा हूं, पर जो प्रोसेस है वो सेम है P C, Windows based P C या कंप्यूटर पर भी। तो micro:bit as an external drive आपको दिख जाएगी और जो इसकी डिफॉल्ट अंदर ये details dot T X T और microbit dot H T M जो ये फाइल्स हैं इनको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। और जहां पर भी आपकी फाइल आपकी फाइल्स डाउनलोड होके सेव होती हैं आप वहां से जो अभी जो हमने फाइल लिखी है उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे इसमें, बिल्कुल वैसे जैसे आप एक्सटर्नल कोई भी हार्ड ड्राइव वगैरह लगा के अपनी फाइल्स कॉपी करते हैं। तो जब ये फाइल है ये ट्रांसफर हो रही है तो यहाँ पे ये लाइट फ्लैश करती है और ये लाइट स्टेडी हो गई और हमारे को यहाँ पे मिल गया ये डिस्क not ejected properly का मैसेज। That means programme जो है वो ट्रांसफर ठीक हो गया है। और अब अगर मैं इस डिवाइस को शेक करता हूं तो ऑन शेक हमारे पास मेरा नाम स्क्रॉल हो गया और ये आइकॉन जो है ये भी बन के आ गई। और अगर यहां पर मैं इसको समझाने के लिए इसका नाम चेंज कर रहा हूं तो मैं इसका नाम दे रहा हूं स्क्रॉल नेम एंड आइकॉन। और अगर मैं ये बटन दबाता हूं सेव का तो ये not only locally download हो गई है, अगर अब मैं होम पे जाता हूँ तो यहाँ पर ये जो मेरी नया फाइल थी ये यहाँ पे सेव हो गई है। तो जो प्रोग्राम्स मैंने पहले लिखे थे वो जब हम इस ऑप्शन को यूज करते हैं तो वो यहाँ पर हमारे लिए my projects के अंदर हमारे को मिल जाते हैं। तो अगर आपके पास micro:bit नहीं है, आप यहाँ पर browser पे जाके make code dot microbit dot org पर जाके क्रिएट न्यू करके प्रोग्राम कुछ लिखकर आप सिमुलेटर पे ट्राई कर सकते हैं। या आपके पास अगर iOS का डिवाइस है तो iOS के डिवाइस पर micro:bit की ऐप बिल्कुल ठीक काम करती है। और अगर आपके पास एंड्रॉयड का डिवाइस है तो उसमें मेरे हिसाब से एंड्रॉयड की ऐप पर थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, पर आप ट्राई करके देख सकते हैं। सो I hope आपको इस वीडियो से थोड़ा micro:bit के बारे में ज़्यादा पता चला और ये बात समझ में आई कि कैसे आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे प्रोग्राम लिख के आप micro:bit के सिमुलेटर में उनको टेस्ट कर सकते हो और उनको फिर कैसे अपने micro:bit पे ट्रांसफर करते हो।